Hello friends, welcome back to my channel. ये इस ड्रामे की हिंदी एक्सप्लेनेशन का Part-2 है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हैन उससे पूछता है, कल रात तुम कहाँ थी और किसके साथ थी? सिनान बोलती है, मैं जिस मर्जी के साथ हूँ, इससे तुम्हें क्या? ये बोलकर घर के अंदर जाने लगती है। सिनान उसे रोकता है, तुमने अभी भी हमारे ब्रेकअप के बारे में अपनी फैमिली को नहीं बताया, इसका मतलब मेरे पास अभी भी चांस है। लेकिन सिनान नो बोलकर घर के अंदर चली जाती है। नेक्स्ट डे सिनान देखती है वो दोनों गुंडे अभी भी उसके घर के बाहर ही टहल रहे हैं। तभी सिनान को एक प्रोफेसर का कॉल आता है, मुझे बच्चों को कंपटीशन के लिए लेकर जाना था पर मैं जा नहीं पाऊंगी, मुझे कुछ जरूरी काम आ गया है, इसलिए तुम ले जाओ। सिनान मान जाती है। नेक्स्ट सीन में वो सभी स्टूडेंट का अटेंडेंस ले रही होती है। सिनान देखती है गुलिंगशिंग भी वहाँ पर आ गया है। तभी वो देखती है वो दो गुंडे उसे वहाँ ढूंढ रहे होते हैं। सिनान उसे जल्दी से बस में बिठा देती है और बस वहाँ से निकल जाती है। सिनान उसे बोलती है, अब तुम यहाँ से निकल जाओ और घर भागो, अगर इन स्टूडेंट्स को तुम्हारे बारे में पता चल गया तो हम दोनों फंस जाएंगे। गुलिंगशिंग बोलता है, तुम सभी को बोल देना ना कि मैं तुम्हारा असिस्टेंट हूँ। सिनान उसकी बात मान जाती है। उसके बाद ये सभी होटल पहुंच जाते हैं। सभी स्टूडेंट अपना रूम कार्ड लेकर रूम में जा रहे होते हैं। सिनान बोलती है, क्या तुम अभी भी वापस नहीं जाओगे? गुलिंगशिंग बोलता है, क्या चाहती हो तुम, वो लोग मुझे पकड़ लें? सिनान बोलती है, अगर तुम्हारे डैड ढूंढते हुए यहाँ पर आ गए और सीसीटीवी फुटेज देख लिया तो तुम तो पकड़े जाओगे, वैसे भी यहाँ पर सारे रूम रजिस्टर्ड हैं। गुलिंगशिंग उसी के रूम की की ले लेता है और उसी के रूम में रहने के लिए आ जाता है। सिनान बोलती है, अगर तुम्हें मेरे रूम में रहना है ना तो फ्लोर पर ही सोना पड़ेगा। गुलिंगशिंग को गुस्सा आता है पर उसके पास कोई चॉइस नहीं थी। रात में सिनान नींदों में उसके ऊपर गिर जाती है। दोनों शौक होकर एक दूसरे को देखने लग जाते हैं। सिनान बोलती है, मुझे माफ करना, मैं जानकर नहीं गिरी, और उठने की कोशिश करती है पर गुलिंगशिंग उसे पकड़ लेता है और उसे किस करने वाला था। ये देखकर सिनान जल्दी से बेड पर भाग जाती है, लेकिन गुलिंगशिंग को तो मजे आ रहे होते हैं। नेक्स्ट डे हमें दिखाया जाता है कंपटीशन स्टार्ट होने वाला था, लेकिन मेन स्टूडेंट जो सिंगिंग करने वाला था वो गायब था, जिसके बाद गुलिंगशिंग उसकी जगह सिंगिंग करता है और ये लोग ये कंपटीशन जीत जाते हैं। कंपटीशन के बाद वो गुलिंगशिंग को ढूंढ रही होती है पर वो उसे नहीं मिलता, तो वो उसे कॉल करती है पर उसका कॉल भी नहीं लगता, तो वो उसे ढूंढने निकल जाती है। रास्ते में वो उसे एक स्टोर के सामने मिल जाता है, टेडी बियर का आउटफिट पहने। गुलिंगशिंग बोलता है, यहाँ पर अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली थी इसलिए मैंने सोचा कुछ पैसे कमा लूं, और उसने जो पैसे कमाए थे वो सारे खर्च कर देता है सिनान के साथ एंजॉय करने में। दोनों होटल की तरफ आ रहे होते हैं। रास्ते में सिनान बोलती है, तुमने आज बहुत ही अच्छी सिंगिंग की, तुम फ्यूचर में एक अच्छे सिंगर बनोगे। गुलिंगशिंग तो बहुत ज्यादा खुश हो जाता है और उसके क्लोज जाकर उसके बाल ठीक करता है। वैसे तुम इतनी ज्यादा नर्वस क्यों हो रही हो? सिनान बोलती है, मैं कोई नर्वस नहीं हूँ। नेक्स्ट डे ये सारे वापस आ रहे होते हैं और ये दोनों एक दूसरे के कंधे पर सर रखकर सो रहे होते हैं। गुलिंग का फ्रेंड इन दोनों की फोटो क्लिक कर लेता है। तभी गुलिंग की नींद खुल जाती है और अपने फ्रेंड को बोलता है, ये फोटोज मुझे भी सेंड कर देना। फ्रेंड पूछता है, क्या तुम दोनों के बीच में सच में कुछ चल रहा है? गुलिंग बोलता है, क्यों, हम दोनों की जोड़ी अच्छी नहीं लगती क्या तुम्हें? वो बोलता है, तुम दोनों की जोड़ी तो बहुत ही अच्छी है। ये सुनकर गुलिंग तो बहुत ज्यादा खुश हो जाता है। दोनों घर पहुंच जाते हैं। गोलिंग सिंह उसे उसके घर तक छोड़ने आया होता है। सिनान बाय कर कर जाने लगती है। तभी गोलिंग सिंह उसे रोक कर अचानक से हक कर लेता है। सिनान ये देखकर शौक होती है, पर वो भी उसे हक कर लेती है। सिनान की छोटी बहन भी ये देख लेती है। नेक्स्ट सिनान की बहन अपनी बहन को मैसेज कर कर पूछती है, क्या तुमको पता है सीनियर कहाँ पर है? उसकी बहन रिप्लाई करती है, आखिरकार मुझे कैसे मालूम, मैं तो उसे जानती भी नहीं हूँ। उसकी बहन को तो गुस्सा आ जाता है, मैं उसकी सगी बहन हूँ फिर भी मुझसे झूठ बोल रही है। तभी कुछ लोग बातें करने लग जाते हैं। कॉलेज के सोशल मीडिया पेज पर कुछ फोटोज अपलोड की गई हैं जो कि गुलिंग और सिनान की होती है। सिनान भी ये फोटोज देख लेती है। तभी वहाँ पर हैन की गर्लफ्रेंड आ जाती है। जब पहले से तुम्हारा कोई बॉयफ्रेंड था तो तुम मेरे हैन के पीछे क्यों पड़ी थी? तुम्हारी वजह से वो मुझसे ब्रेकअप कर रहा है। ये बोलकर वो उस पर सारी फोटोज फेंक देती है। सिनान पूछती है, क्या वो फोटोज तुमने ही ऑनलाइन अपलोड की हैं? हैन की गर्लफ्रेंड बोलती है, हाँ मैंने ही की है, तुम मुझसे मेरा बॉयफ्रेंड छीनना चाहती थी ना, तो सबके सामने तुम्हारा सच तो आना ही चाहिए। तभी सिनान की बहन भी वहां आ जाती है और अपनी बहन की साइड ले रही होती है। तुम मेरी बहन को ऐसे कैसे बोल सकती हो? सिनान भी उसे बताती है, मैंने हैन के साथ ब्रेकअप कब का कर लिया है, अब वो तुम्हारे साथ ब्रेकअप क्यों कर रहा है इसके बारे में मुझे कुछ नहीं पता। इवन मेरे और उसके बीच में तुम आई थी तो मुझ पर चिल्लाना बंद करो। हैन की गर्लफ्रेंड की तो बोलती ही बंद हो जाती है। फिर सिक्योरिटी गार्ड आकर चिल्लाने लग जाता है, तुम लोगों ने हल्ला क्यों मचा रखा है? सिनान की बहन बोलती है, ये लड़की हमारे कॉलेज की नहीं है, देखो फिर भी शोर मचा रखा है इसने। सिक्योरिटी गार्ड उस लड़की को वहाँ से भगा देता है। उसके बाद दोनों बहनें वो सारी फोटो उठा लेती है। सिनान की बहन बोलती है, सीनियर तो बहुत ही ज्यादा हैंडसम है, पता नहीं उसे मेरी बहन में क्या दिख गया। मुझे अब सभी को ये बोलना होगा कि मेरे सीनियर मेरे होने वाले जीजू हैं। सिनान बोलती है, अपनी बकवास बंद करो और जाकर क्लास अटेंड करो। नेक्स्ट सीन में सिनान घर पर होती है और बहुत ज्यादा परेशान थी। एक्चुअली मैं उसके और गुलिंगशिंग को लेकर र्यूमर्स पूरे कॉलेज में फैल गए थे, जिसकी वजह से कॉलेज वालों ने उसे कुछ दिन की छुट्टी दे दी है ताकि ये सारे र्यूमर्स खत्म ना हो जाएं। तभी उसे गुलिंगशिंग का कॉल आता है, मैंने भी वो फोटोज देख लिए हैं, मैं तुम्हें एक जगह लेकर जाना चाहता हूँ। जिसके बाद वो उसे हैन की गर्लफ्रेंड के पास लेकर आ जाता है। हैन की गर्लफ्रेंड बोलती है, तुम इसे अपने साथ क्यों लेकर आई हो? गुलिंगशिंग बोलता है, देखो ये मेरी गर्लफ्रेंड है, जब तुम हैन के साथ मिलकर इसे चीट कर रही थी ना, तभी इसने उससे ब्रेकअप कर लिया था, इसलिए अब तुम दोबारा मेरी गर्ल को परेशान मत करना।
इसका हैन के साथ कोई भी रिश्ता नहीं है। हैन की गर्लफ्रेंड बोलती है, मैं कैसे मानूं कि ये दोबारा मेरे हैन को मुझसे नहीं छीनेगी। गुलिंगशिंग बोलता है, मैं गु फैमिली का वारिस हूँ, तो भला ये मुझे छोड़कर उसके पास क्यों जाएगी? और अगर तुमने मेरी जाने मन को परेशान किया ना तो तुम्हारे हैन को मैं गु फैमिली से निकलवा दूंगा। गर्लफ्रेंड बोलती है, प्लीज ऐसा मत करना। और ये दोनों हाथों में हाथ डाले घर आ जाते हैं। सिनान अपना हाथ छुड़वा लेती है। गुलिंगशिंग बोलता है, मुझे माफ करना, मैंने बिना पूछे तुमसे कुछ भी कह दिया वहाँ पर। सिनान बोलती है, कोई बात नहीं, वैसे भी तुमने मेरी हेल्प करने के लिए ही कहा था सब। गुलिंगशिंग बोलता है, अब मैं तुम्हारे साथ यहाँ पर और नहीं रह सकता। सिनान बोलती है, क्या तुम अपने उस सीक्रेट प्लेस पर रहने के लिए जाओगे? गुलिंगशिंग बोलता है, नहीं, मेरे डैड तक ये फोटोज पहुँच चुकी होंगी और अगर मैं ऐसे घर से गायब रहूंगा तो मेरे डैड तुम्हें भी परेशान करेंगे। ये बोलकर उसे हग कर लेता है। जब मेरी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी ना, उसके बाद ही अब मैं तुमसे मिलने आऊंगा। ये बोलकर वो वहाँ से चला जाता है। उसके जाते ही उसके घर की घंटी बजती है। सिनान को लगता है जरूर गुलिंगशिंग वापस आ गया, लेकिन वो तो हैन होता है। हैन बोलता है, तुम्हें क्या लगा गुलिंगशिंग वापस आ गया? सिनान दरवाजा बंद करने की कोशिश करती है पर वो नहीं मानता और उसके घर के अंदर घुस जाता है और वो उसके घर में गुलिंगशिंग का गिटार देख लेता है। वैसे मैं तुमसे ये बात करने आया था, क्या तुम मुझे कोई चांस दोगी? सिनान बोलती है, मुझे तुमसे अब कोई रिश्ता नहीं रखना, तुम बड़े धोखेबाज हो। गुलिंगशिंग बोलता है, मुझे मालूम है अब तुम मुझसे कोई रिश्ता क्यों रखोगी भला, जब तुम्हारे पास ऑलरेडी गुलिंगशिंग है। और उसका हाथ पकड़कर पूछता है, मुझे ये बताओ गुलिंगशिंग कहाँ पर है? सिनान बताने से मना कर देती है। एन उसके गले में गुलिंगशिंग का लॉकेट देख लेता है। ये तुम्हारे पास है, इसका मतलब तुम दोनों के बीच में सच में कुछ चल रहा है। सिनान अपना हाथ छुड़वाने की कोशिश करती है पर इस चक्कर में वो गिर जाती है और उसके सर में चोट लग जाती है। तभी वहाँ पर गुलिंगशिंग भी आ जाता है और उसकी चोट को देखने के बाद वो उसे उठाकर हॉस्पिटल लेकर आता है। गुलिंगशिंग उसे सॉरी बोलता है, मेरी वजह से ही तुम्हें ये चोट लगी है। सिनान बोलती है, तुम्हें भी मेरी वजह से एक बार चोट लगी थी, इसलिए अब हमारा हिसाब बराबर हो गया है। तभी हॉस्पिटल में गुलिंगशिंग के डैड और उसके अंकल भी पहुंच जाते हैं। गुलिंगशिंग जैसे ही रूम से बाहर आता है, डैड बोलते हैं, तुम इतने दिनों से कहाँ गायब थे? मुझे तुम्हारी बहुत ज्यादा फिक्र हो रही थी, तुम्हें क्या पता? सिनान बोलता है, डैड आप एक्टिंग करना बंद करो ना, मुझे मालूम है आप शेयर एग्रीमेंट पर साइन कराने के लिए ये सब कर रहे हो। तो, तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। तभी अंकल बीच में बोल पड़ते हैं, तुम्हारे डैड ने जो कुछ भी किया है वो तुम्हारे लिए ही किया था। सिनान बोलता है, इसका मतलब आप मेरे डैड है तो आप कुछ भी कर सकते हैं मेरे साथ, इसीलिए आपने मेरा किडनैप करवाया ताकि मैं शेयर एग्रीमेंट पर साइन कर दूं। आप कौन से किस्म के डैड है जो अपने ही बेटे को हर्ट करना चाहते हैं? ये सुनकर डैड तो शौक हो जाते हैं क्योंकि उन्हें तो इस बारे में कुछ मालूम ही नहीं था। और उसके बाद उनके हार्ट में पेन होने लग जाता है। डॉक्टर चेक करने के बाद बताते हैं गुलिंगशिंग के डैड को हार्ट प्रॉब्लम है। इवन उनकी हालत इतनी ज्यादा खराब है, अगर उन्हें कोई भी शॉक मिला तो वो मर भी सकते हैं। गुलिंगशिंग को बहुत ज्यादा बुरा लगता है अपने डैड के लिए। तभी वो देखता है उसकी स्टेप मॉम उसके डैड से मिलने आई होती है। उसके बाद वो अपने लोअर अंकल को बोलता है, डैड ने मुझे कभी बताया ही नहीं कि उन्हें हार्ट डिजीज है। लोअर बोलता है, तुम्हारे डैड तुम्हें परेशान नहीं करना चाहते थे, इसीलिए उन्होंने तुम्हें इस बारे में नहीं बताया होगा। वैसे तुम तुम्हारे डैड को गलत समझ रहे हो, तुम्हारे डैड ने तुम्हारा किडनैप नहीं करवाया था। लेकिन गुलिंगशिंग को यकीन नहीं होता तो लोअर अंकल उसे एक रिकॉर्डिंग सुनाते हैं जिसमें हैन और उसके डैड बात कर रहे होते हैं। एक्चुअली में उस दिन उस लॉयर ने उनकी सारी बातों को रिकॉर्ड कर लिया था। रिकॉर्डिंग सुनने के बाद गुलिंगशिंग को हैन और उसके डैड पर गुस्सा आ रहा होता है। तभी सिनान भी वहाँ पर आ जाती है। अब तुम्हारे डैड कैसे हैं और तुम उनके साथ क्यों नहीं हो? गुलिंगशिंग बोलता है, मेरे डैड अब ठीक है, पर वो मुझे देखना नहीं चाहते। सिनान बोलती है, मुझे लगता है तुम्हें अपने डैड के खिलाफ कोई गलत फहमी हो गई है, क्योंकि वो तुम्हें कभी हर्ट नहीं कर सकते। गुलिंगशिंग बोलता है, तुम एकदम सही कह रही हो। और वो और वो सिनान को घर छोड़ने चला जाता है। हैन ने भी चुपके से उनकी सारी बातें सुन ली होती है। वो उसे घर छोड़कर वापस आता है और हैन का कॉलर पकड़ लेता है। एक्चुअली में वो उसे अपने डैड के रूम से बाहर निकलता हुआ देख लेता है। तुम मेरे डैड के रूम में क्या कर रहे थे? हैन बोलता है, मैं उनका भतीजा हूँ तो क्या उन्हें देखने भी नहीं आ सकता? गुलिंगशिंग बोलता, नाटक करना बंद करो, मुझे अच्छे से मालूम है तुम प्रॉपर्टी की वजह से मेरे डैड के पीछे पड़े हुए हो। जो चीज है ही नहीं तुम्हारी तो उसे लेने के लिए क्यों पीछे पड़े हो? हैन बोलता है, जब तुम्हें पता था सिनान मेरी फियांसी है तो तुमने उसे मुझसे क्यों छीना? तुम मुझसे कम कैसे हो गए? सेम ही तो हुए। गुलिंगशिंग गुस्से में उसे एक पंच लगा देता है। पहले उसको तुमने चीट किया था तभी उसने तुमसे ब्रेकअप किया। हैन बोलता है, सोचना भी मत कि वो कभी तुम्हारी हो जाएगी, वो तुम्हें छोड़कर एक दिन मेरे पास वापस जरूर आएगी। गुलिंगशिंग बोलता है, अगर तुम अपनी हरकतों से बाज नहीं आए ना तो गु फैमिली का जो कुछ भी तुम्हारे पास है वो सब कुछ मैं तुमसे वापस ले लूंगा। हैन बोलता है, तुम्हारे नाम पर कुछ भी नहीं है तो तुम मुझसे क्या ले लोगे? गुलिंगशिंग बोलता है, वो तो टाइम आने पर तुम्हें पता चल जाएगा। नान को उसकी मोम का कॉल आता है, तुमने हैन से ब्रेकअप क्यों किया? बहुत ही अच्छा लड़का था। नान बोलती है, उसने मुझे चीट किया है इसलिए मैं उसे कभी माफ नहीं करने वाली। ये बोलकर वो कॉल कट कर देती है। गुलिंगशिंग उससे मिलने के लिए आ जाता है। सिनान की तबीयत ठीक नहीं थी तो गुलिंगशिंग उसकी केयर करने लग जाता है। तभी गुलिंगशिंग को उसके लोअर अंकल का कॉल आता है, तुम्हारे डैड तुमसे बात करना चाहते हैं। गुलिंगशिंग जैसे ही हॉस्पिटल पहुंचता है वो देखता है अंकल और हैन उसके डैड से माफिया मांग रहे होते हैं। गुलिंगशिंग हैन पर चिल्लाने लग जाता है, तुम्हें अच्छे से मालूम है उनकी तबीयत ठीक नहीं तो तुम उनके सामने ये सब ड्रामा क्यों कर रहे हो? अगर उन्हें कुछ भी हुआ ना तो मैं तुम लोगों को नहीं छोड़ूंगा।
इनको ऐसे झगड़ा करते हुए देखकर डैड की हालत तो और भी ज्यादा बिगड़ने लग जाती है। इसलिए वो सभी को बाहर भगा देते हैं, लेकिन गुलिंगशिंग को वहीं रुकने को कहते हैं। डैड बोलते हैं, मुझे मालूम है मुझे पसंद नहीं करते क्योंकि मैंने कभी तुम्हारी मोम और तुम्हारा ख्याल अच्छे से नहीं रखा, पर प्लीज मुझे माफ कर दो। इवन हैन और तुम्हारे अंकल को भी माफ कर दो उन्होंने जो किया है उसके लिए। ऐसे क्या तुम सच में सिनान को डेट कर रहे हो? गुलिंगशिंग हाँ बोल देता है। डैड बोलते हैं, लड़कियों की कमी पड़ गई थी क्या? तुमने अपनी ही भाई की फियांसी को क्यों चुना? हो सकता है वो लड़की तुम्हें भी चीट कर दे, इससे बेटर है तुम ही उससे ब्रेकअप कर लो। गुलिंगशिंग बोलता है, ये सब मैं संभाल लूंगा, आप बस अपना ध्यान रखिए। नेक्स्ट सीन में सिनान जैसे ही कॉलेज से बाहर आती है, रिपोर्टर्स उसके पीछे पड़ जाते हैं और उस पर सवालों की बारिश कर देते हैं। आप अपने ही Fiance को चीट कर कर उसके भाई के साथ रिलेशन में कैसे आ सकती हैं? सिनान को तो बहुत ही ज्यादा शर्मिंदगी हो रही होती है। तभी गुलिंगशिंग उसे बचाने के लिए आ जाता है। आपको जो सवाल पूछने हैं मुझसे पूछ सकते हो। रिपोर्टर पूछते हैं, आप दोनों का क्या रिश्ता है? गुलिंगशिंग उसका हाथ पकड़कर बता देता है, ये वो लड़की है जिसे मैं पसंद करता हूँ। बोलकर वो उसे वहाँ से ले जाता है। सिनान उसे बोलती है, मेरी वजह से तुम्हारी लाइफ भी ट्रबल बन गई है, इसलिए मुझे लगता है अब मुझे तुमसे नहीं मिलना चाहिए। गुलिंगशिंग बोलता है, क्या तुम मुझसे नफरत करने लगी हो? सिनान बोलती है, ऐसा नहीं है। गुलिंगशिंग बोलता है, मैंने रिपोर्टर को जो कहा था वो एकदम सच था, मैं सच में तुम्हें लाइक करता हूँ और मुझे तुम्हारा जवाब जानना है। सिनान अपना जवाब उसे किस कर कर दे देती है। गुलिंगशिंग भी उसे बैक किस करता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, न्यू अपडेट्स के लिए बेल आइकन का बटन प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए सारांगे बाय बाय।